हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का स्टडी Nonstop चैनल पर। दोस्तों, ये General Science Practice Set का दूसरा पार्ट है और इसमें हम लोग General Science के 25 क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। सभी क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि जिस तरह के क्वेश्चंस Railway में पूछे जाते हैं उसी तरह के क्वेश्चंस मैंने इसमें शामिल किए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप इसका पीडीएफ चाहते हैं तो पीडीएफ के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में जाना होगा, वहाँ पे लिंक मिल जाएगा जहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा फूल के केंद्र में मौजूद होता है? तो फूल के केंद्र में, सेंटर में कौन होता है इनमें से? तो यहाँ पे फूल के सभी भाग दिए गए हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे नीचे ग्रीन वाली जो पंखुड़ियाँ हैं ये क्या है? बाह्य दल, या इनको सेपल्स कहते हैं। और ये जो कलरफुल पंखुड़ियाँ होती हैं इनको दल कहते हैं या पेटल्स कहते हैं। ठीक है, दल या पेटल्स कहते हैं। और ये जो सेंटर में है इसको पूरे पोर्शन को, यहाँ से यहाँ तक पूरे पोर्शन को क्या कहते हैं? इसको कहते हैं अंडप या स्त्री केसर भी कहते हैं। ठीक है, स्त्री केसर या अंडप या पिस्टिल कहते हैं। तो ये जो है फूल का मादा जननांग होता है। ठीक है, और यही सेंटर में होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर यही हो जाएगा, अंडप। ठीक है, अंडप या कार्पल या स्त्री केसर या पिस्टिल, ये इतने नाम होते हैं इसके। और ये जो इसके चारों ओर ये लगे हैं ये क्या है? पुंकेसर, पुंकेसर या इसको स्टेमन कहते हैं। ठीक है, और ये नर जननांग होता है फूल का। तीन भाग होते हैं इसके। सबसे ऊपर जो है ये होता है, ये परागकोश होता है। और ये जो इसकी पाइप होती है पुतंतु, जिसको फिलामेंट कहते हैं। ठीक है, तो ये दो पार्ट होते हैं, दो पार्ट से मिलकर के स्टेमन यानी पुंकेसर बना होता है। स्त्री केसर तीन भागों में बटा होता है। सबसे ऊपर का भाग जो होता है वो वर्तिकाग्र यानी स्टिग्मा होता है, और ये जो पाइप होती है ये वर्तिका यानी स्टाइल होती है, और सबसे नीचे जो है अंडाशय होता है जिसको ओवरी कहते हैं। ओवरी में यानी अंडाशय में ओव्यूल्स भरे होते हैं छोटे-छोटे, जिनको अंडाणु कह सकते हैं, अंडाणु, और यही बाद में बीज का रूप ले लेते हैं। ठीक है, तो ये पुष्प के भाग होते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? केंद्र में कौन मौजूद होता है फूल के सेंटर में? तो अंडप होता है या स्त्री केसर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इनमें से बहुविखंडन द्वारा उत्पन्न होता है। तो बहुविखंडन, बहुविखंडन क्या होता है? यह एक अलैंगिक प्रजनन की प्रक्रिया होती है। इसमें कोई एक कोशिकीय जीव कई भागों में विभाजित होकर के नए जीव उत्पन्न करता है। ठीक है, तो इसमें बहुविखंडन द्वारा कौन उत्पन्न होता है? तो इसका राइट आंसर होगा प्लाज्मोडियम। प्लाज्मोडियम, इसका नाम आपने सुना होगा। ये एक प्रोटोजोआ होता है, ये एक प्रोटोजोआ होता है। इस प्रोटोजोआ से कौन सी बीमारी होती है? तो मलेरिया। मलेरिया बीमारी इसी प्रोटोजोआ से होती है। किससे? प्लाज्मोडियम से।
और इस प्रोटोजोआ की वाहक कौन होती है? तो इस प्रोटोजोआ की वाहक होती है एनाफिलीज मच्छर, मादा एनाफिलीज मच्छर इस प्रोटोजोआ की वाहक होती है, जिसके कारण मलेरिया हो जाता है। ठीक है, तो इसमें बहुविखंडन प्रक्रिया द्वारा प्रजनन होता है। तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइकिल की सवारी करते समय निकलने वाली ऊर्जा निम्न में से किसका रूप नहीं होती है? तो जब हम साइकिल की सवारी करते हैं तो ऊर्जा किन किन रूपों में निकलती है ये बताना है यहाँ पे। तो जब हम साइकिल की सवारी करते हैं तो पहली तो यांत्रिक ऊर्जा होती है, जो हम पैडल मारते हैं साइकिल की तो वो जो है यांत्रिक ऊर्जा हम अपने आप से दे रहे होते हैं। फिर साइकिल गति करती है तो गतिज ऊर्जा भी होती है, साइकिल में गतिज ऊर्जा हो जाती है। और जब हम साइकिल चलाते हैं तो हमारा शरीर गर्म होता है और साइकिल में भी कुछ पार्ट्स जो है उसके कुछ गर्म हो जाते हैं, तो उसमें ऊर्जा भी होती है, ठीक है, क्योंकि ऊष्मा उत्पन्न होती है। और फिर दिया गया है रासायनिक ऊर्जा, तो रासायनिक ऊर्जा साइकिल में किसी भी तरह से नहीं होती है, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि पूछा गया है कि इस ऊर्जा का रूप साइकिल की सवारी करते समय नहीं होती है, तो डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु को चाकू से काटा जा सकता है? तो इनमें से कौन सी धातु को चाकू से काटा जा सकता है? तो राइट आंसर हो जाएगा सोडियम। सोडियम बहुत ही सॉफ्ट धातु होती है, बहुत ही नरम होती है, तो सोडियम को आराम से चाकू से आप काट सकते हैं। इसके अलावा लिथियम और पोटेशियम, लिथियम और पोटेशियम ये पहले ग्रुप के तत्व हैं, सोडियम, लिथियम, पोटेशियम, तो ये बहुत ही नरम धातुएं होती हैं, तो इनको आप आराम से चाकू से काट सकते हैं। और पूछा जाता है कि कौन सी धातु को किरोसिन में रखा जाता है, यानी मिट्टी के तेल में किसको रखा जाता है, तो सोडियम, लिथियम और पोटेशियम, इन सबको किरोसिन में रखना पड़ता है, क्योंकि ये बहुत रिएक्टिव धातुएं होती हैं, बहुत जल्दी क्रिया कर लेती हैं। अगर खुली हवा में रखेंगे तो ये ऑक्सीडाइज्ड हो जाएंगी और ये जल के साथ बहुत जल्दी रिएक्शन करती हैं, तो हवा में जो नमी मौजूद होती है उससे भी रिएक्शन कर सकती हैं और ये आग पकड़ सकती हैं उससे रिएक्शन करके, तो इसलिए इनको मिट्टी के तेल में रखा जाता है, किरोसिन में। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया, सोडियम। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूलों वाले किस पौधे में पत्तियों के मार्जिन के दर्रों में कलियां पैदा होती हैं? तो ये जो डायग्राम है ये है ब्रायोफाइलम का। ब्रायोफाइलम ये पौधा है फूलों वाला, और इसकी जो पत्ती है ये ब्रायोफाइलम की पत्ती है, तो इसमें बीच में जो मार्जिन होता है पत्ती का उसमें से कलियां निकलती हैं और बाद में जो है आप देख सकते हैं ये कलियां हैं और इसमें से जड़ें भी निकल रही हैं, तो ये बाद में एक नए पौधे का रूप ले लेती हैं। ठीक है, तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रायोफाइलम। और इस तरह से मैंने आपको एक कल क्वेश्चन बताया था कि अगर पौधे के किसी अन्य भाग से, पत्ती से, तना से, जड़ से जब अलैंगिक प्रजनन होता है पौधे के किसी भाग से, जब नए पौधे का उत्पादन होता है, तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको क्या कहते हैं? वेजिटेटिव प्रोपोगेशन कहते हैं, यानी कि वानस्पतिक प्रजनन कहते हैं। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन है, चार मीटर प्रति सेकंड के वेग के साथ स्थानांतरित होने वाली 0.5 किलोग्राम वजनी गेंद की गतिज ऊर्जा कितनी होगी? तो गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी, इसका फॉर्मूला होता है one upon two M V square.
तो यहाँ पे वन अपॉइंट टू एम की जगह क्या हो जाएगा, द्रव्यमान, तो द्रव्यमान दिया गया zero point five kilogram, zero point five into V कितना दिया गया है, वेग, तो चार मीटर प्रति सेकेंड, तो यहाँ पे चार का स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि one upon two into zero point five और चार का स्क्वायर सिक्सटीन, टू से सिक्सटीन जाएगा एट टाइम्स और आठ का मल्टीप्लाई होगा ज़ीरो पॉइंट फाइव में, तो ये फोर पॉइंट ज़ीरो आ जाएगा, यानी चार जूल इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा चार जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विलयन का पीएच मान तीन है, जब पीएच मान बदलकर छः हो जाता है तब हाइड्रोजन आयन की सांद्रता कितनी हो जाती है। तो यहाँ पे दिया गया है पीएच मान, पीएच मान क्या होता है, पीएच मान यानी कि पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, यानी किसी विलयन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता कितनी है उसी की गणना को पीएच मान कहते हैं। ठीक है, तो पीएच मान एक से लेकर के कहाँ तक होता है, चौदह तक होता है। ठीक है, और अगर किसी विलयन का पीएच मान सात है तो वो विलयन कैसा होता है, उदासीन होता है, न्यूट्रल होता है, न वो अम्लीय होता है न क्षारीय होता है, उदासीन होता है। और सात से हम जितना एक की तरफ आते हैं कम होते जाते हैं, छः पाँच चार तीन दो एक, तो इस तरह से कम होते जाएंगे, जितना कम होते जाएंगे उतना ही हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ती जाती है। ठीक है, और वो विलयन उतना ही ज़्यादा अम्लीय होता जाता है। और अगर सात से चौदह की तरफ बढ़ेंगे तो वो विलयन क्षारीय होता जाएगा और उसमें ओ एच निगेटिव आयन की सांद्रता बढ़ती जाएगी। सात आठ नौ इस तरह से हम चौदह की तरफ जितना बढ़ेंगे उतना ही ओ एच निगेटिव आयन की सांद्रता बढ़ती जाएगी। तो यहाँ पे दिया गया पीएच मान तीन है और तीन से छः हो गया, तो जब भी पीएच मान घटता है, अगर एक पॉइंट घटता है या एक पॉइंट बढ़ता है तो जो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता है वो टेन की पावर में कम होती है या ज़्यादा होती है। ठीक है, और ज़्यादा कब होगी, जब हम आठ से लेकर के एक की तरफ जाएंगे, सॉरी सात से लेकर के एक की तरफ जाएंगे, और कम कब होगी, जब एक से लेकर के सात की तरफ आएंगे। तो यहाँ पे तीन से छः की तरफ आ रहे हैं, यानी कि क्या होगी, कम होगी। ठीक है, तीन से छः की तरफ आ रहे हैं तो कम होगी, तो टेन की पावर में कम होती है, तो एक पॉइंट जब कम आते हैं, जब हम एक पॉइंट कम आते हैं तो टेन की पावर एक कम होती है, दो पॉइंट कम आते हैं तो टेन की पावर टू कम होती है। यहाँ पे हम कितने पॉइंट कम आ रहे हैं, तीन से छः तक आ रहे हैं तो तीन पॉइंट हम कम आ रहे हैं, तो टेन की पावर थ्री गुना हाइड्रोजन आयन की सांद्रता कम हो जाएगी, यानी कि टेन की पावर थ्री कितना होता है, एक हज़ार होता है। यहाँ पे एक हज़ार गुना हाइड्रोजन आयन सांद्रता कम हो जाएगी। अगर मान लीजिए किसी विलयन का पीएच मान पाँच होता और फिर जो है चार हो जाता पाँच से, तो क्या होता, कितने गुना कम हो जाती, यहाँ पे कम नहीं होती बल्कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ज़्यादा हो जाती, क्योंकि हम पाँच से चार हो रहे हैं, यानी कि एक की तरफ बढ़ रहे हैं। तो यहाँ पे एक पॉइंट हम इधर की तरफ बढ़े तो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता कितनी हो जाएगी, एक पॉइंट का मतलब टेन की पावर वन, तो दस गुना जो है बढ़ जाएगी इस केस में। और यहाँ पे हम इधर की तरफ आ रहे हैं तीन से छः की तरफ, तो एक हज़ार गुना कम हो जाएगी।
तो यहाँ पे बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं? तो ओजोन इसका फॉर्मूला क्या होता है? O three. तो यहाँ पे ऑक्सीजन के तीन परमाणु हैं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए थ्री। और ओजोन हमारे वायुमंडल में कितने परसेंट तक होती है? तो 0.02% तक ये हमारे वायुमंडल में पाई जाती है। और ये एक जहरीली गैस होती है, अगर ये वायुमंडल के निचले स्तर पर हो तो हम लोग के लिए नुकसानदायक होगी, लेकिन यही ओजोन जो है हमारे लिए फ़ायदेमंद होती है। कैसे? जब ये वायुमंडल के ऊपरी स्तर पर होती है, क्योंकि ये जो है हमारी रक्षा करती है, सूरज से जो परावैगनी किरणें आती हैं उससे हमारी रक्षा करती है, क्योंकि सूरज से जो परावैगनी किरणें आती हैं अल्ट्रावायलेट रेज, वो हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकती हैं, स्किन कैंसर वगैरह भी हो सकता है। तो इसलिए जो है ये हमारी रक्षा करती है। और ये किस मंडल में होती है? तो समताप मंडल में ये पाई जाती है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब प्रकाश की एक किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में यात्रा करती है तो ये किस दिशा में मुड़ती है? तो जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम यानी डेंसर मीडियम से विरल माध्यम यानी कि रेयर मीडियम में जाती है तो क्या होता है? तो सघन माध्यम यानी कि मान लीजिए जल ले लेते हैं, ठीक है, सघन माध्यम जल हो गया और विरल माध्यम वायु हो गया, ठीक है। तो जल से अगर वायु में कोई किरण जाएगी प्रकाश की, ये जा रही किरण, ये अभिलंब है, तो यहाँ से जो है ये अभिलंब से दूर की ओर जाती है और इसकी गति क्या होती है? बढ़ जाती है। जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर जाती है और इसकी गति क्या होती है? बढ़ जाती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, अभिलंब से दूर तथा गति बढ़ जाती है। और अगर विरल माध्यम से सघन माध्यम में आएगी तो ठीक इसका उल्टा हो जाएगा। वायु से अगर जल में आना हो तो इसकी गति कम हो जाएगी प्रकाश की और ये अभिलंब की ओर मुड़ जाएगी, ठीक है। वायु से अगर आएगी तो यहाँ पे अभिलंब की ओर मुड़ जाएगी और इसकी गति क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? जो गति कम हो जाती है या बढ़ जाती है एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने में, तो इसको कहते हैं अपवर्तन, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओम के नियम के अनुसार यदि करंट आई बढ़ता है और विभवांतर वी स्थिर रहता है तो क्या होगा? तो ओम का नियम क्या कहता है? ओम का नियम है V equal to I R. V यहाँ पे क्या है? वोल्टेज यानी विभवांतर, आई क्या है? करंट है, और आर क्या है? रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध। तो यहाँ पे कहा गया कि विभवांतर को स्थिर रखा जाए। मान लीजिए विभवांतर को हम रखते हैं आठ और आई को रखते हैं चार और रेजिस्टेंस को रखते हैं दो, ठीक है। इसको चार रखा हमने, इसको दो रखा, चार दूनी आठ, ये कंडीशन सेटिस्फाइड है।
अब इन्होंने कहा कि करंट को अगर हम बढ़ा दें, यदि करंट बढ़ा देते हैं तो क्या होगा? तो यहाँ पे इसको हमने स्थिर रखा, वोल्टेज को आठ ही रखा और करंट को हमने बढ़ा दिया। तो अगर हम करंट को चार से और बढ़ा देते हैं, मान लीजिए आठ कर देते हैं, तो रेजिस्टेंस को हमें क्या करना पड़ेगा? इस कंडीशन को सेटिस्फाइड करने के लिए यहाँ पे रेजिस्टेंस को हमें वन रखना पड़ेगा, तभी तो एट वन जा यहाँ पे एट कंडीशन सेटिस्फाइड हो पाएगी। तो यानी कि जब हम आई का मान बढ़ाते हैं तो रेजिस्टेंस का मान कम हो जाता है, ठीक है, अगर वोल्टेज को स्थिर रखा जाएगा तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रतिरोध का मान कम हो जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है, हीलियम को छोड़कर सभी नोबल गैसों में बाहरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो नोबल गैसेस नोबल गैसेस अट्ठारहवें ग्रुप के जितने भी तत्व हैं उनको नोबल गैसेस कहते हैं, या इन्हीं को इनर्ट गैस या अक्रिय गैस या जीरो ग्रुप के तत्व कहते हैं, ठीक है। तो इसमें कौन कौन से तत्व होते हैं? तो हीलियम होता है, फिर जो है नियॉन होता है। इसको याद करने की ट्रिक है हीना, नीना और करीना की जीरोक्स रानी, ठीक है। Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, Hina, Nina और करीना की जीरोक्स रानी। तो इस तरह से इसको आप आसानी से याद रख सकते हैं। तो इसमें जो है हीलियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? दो होता है। नियॉन का होता है दस, आर्गन का होता है अट्ठारह, क्रिप्टॉन का होता है छत्तीस और जीनॉन का होता है छियासी, और इसी तरह से आगे भी है। तो इसमें हीलियम को छोड़ करके, हीलियम का अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? एक ही कक्षा बनेगी जिसमें आखिरी कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन होंगे। बाकी इसके अलावा जितने भी तत्व हैं इसका करेंगे नियॉन का तो दो आठ, ठीक है, तो आखिरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन, दो आठ दस हो गए। और आर्गन का कितना हो जाएगा? तो पहली कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरी में आठ, दो आठ दस, और तीसरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन, तो अट्ठारह इलेक्ट्रॉन ये हो गए पूरे। तो इसमें भी आखिरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन, और क्रिप्टॉन का भी करेंगे तो इसमें भी आखिरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होंगे, पहली कक्षा में दो, दूसरे में आठ, दो आठ दस, और फिर अट्ठारह, तो दस अट्ठारह हो गया अट्ठाईस, और अट्ठाईस आठ छत्तीस, ठीक है। तो आखिरी कक्षा में सब में जो है आठ इलेक्ट्रॉन है। तो यही पूछा गया है आखिरी कक्षा या बाहरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो हीलियम को छोड़ करके हीलियम में दो होते हैं, बाकी सब में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कार्बन का परमाणु द्रव्यमान बारह है और हीलियम का चार है, प्रत्येक तत्व के एक मोल के लिए इनमें से कौन सा कथन सही है? तो कार्बन का परमाणु द्रव्यमान कितना दिया गया है? बारह है, और हीलियम का दिया गया है चार है, ठीक है, हीलियम का कितना दिया गया है? चार है। तो यहाँ पे एक मोल के लिए कौन सा कथन सही होगा? तो एक मोल जो है ये एवोगैड्रो संख्या के बराबर होता है। एक मोल किसके बराबर होता है? एवोगैड्रो संख्या।
एवोगैड्रो संख्या के बराबर होता है। और एवोगैड्रो संख्या क्या होती है? Six point zero double two into ten to the power twenty three. तो अब जो है कार्बन हो या हीलियम हो या कोई भी तत्व हो, उसके एक मोल में इतने ही एटम होते हैं, किसके बराबर? एवोगैड्रो संख्या के बराबर होते हैं। Six point zero double two into ten to the power twenty three atoms होंगे, चाहे वो कार्बन हो, चाहे वो कोई भी तत्व हो, हाइड्रोजन हो या फिर कोई भी तत्व हो, तो उसके एक मोल में कितने परमाणु होंगे? Six point zero double two into ten to the power twenty three atoms होंगे। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? कार्बन के एक मोल में हीलियम के एक मोल में मौजूद परमाणुओं की संख्या समान होगी। यहाँ पे सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, गति का पहला समीकरण किसके बीच संबंध दर्शाता है? तो यहाँ पे पहला समीकरण पूछा गया है। तो गति के तीन समीकरण होते हैं, तीनों को मैं आपको बता दे रहा हूँ क्योंकि तीनों से पूछे जाते हैं, कोई भी पूछा जा सकता है। तो पहला समीकरण क्या होता है? V equal to U plus A T. दूसरा समीकरण है S equal to U T plus half A T square. तीसरा समीकरण है two A S equal to V square minus U square. ठीक है, तो यहाँ पे जहाँ पर भी v है, v का मतलब अंतिम वेग यानी फाइनल वेलोसिटी, और u का मतलब इनिशियल वेलोसिटी यानी प्रारंभिक वेग। ठीक है, प्रारंभिक वेग। और जहाँ पर भी s है, s का मतलब कि गति या स्थिति कह सकते हैं, s का मतलब स्थिति। तो यहाँ पे पहला जो समीकरण है v equal to U plus A T, तो यहाँ पे v ये हो गया अंतिम वेग, तो वेग इधर हो गया, ये भी वेग है एक तरह का प्रारंभिक वेग, और ए टी, तो यहाँ पे t जो है हो जाता है टाइम, समय, और a आपका जो त्वरण है, एक्सेलरेशन होता है त्वरण, ये भी वेग और समय से मिलकर के बना होता है। तो यहाँ पे वेग और समय के बीच में संबंध दर्शाता है पहला समीकरण। दूसरा समीकरण की बात करें तो ये स्थिति और समय के बीच में संबंध दर्शाता है। दूसरा समीकरण स्थिति और समय के बीच में संबंध दर्शाता है, और जो तीसरा समीकरण है वो स्थिति और वेग के बीच में संबंध को दर्शाता है। ठीक है, तो इस तरह से तीनों का आप याद रखिएगा। पहला समीकरण जो है वेग और समय के बीच में, दूसरा स्थिति और समय के बीच में, तीसरा स्थिति और वेग के बीच में। तो यहाँ पे पहला समीकरण किसके बीच में? स्थिति, सॉरी, वेग और समय के बीच में, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, वेग और समय। अगला क्वेश्चन है, ध्वनि की पिच इसके डैश पर निर्भर करती है। तो ध्वनि की जो पिच होती है, पिच किस पर निर्भर करती है? तो पिच निर्भर करती है आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी पर। फ्रीक्वेंसी जितनी ज़्यादा होगी पिच उतनी ज़्यादा होगी, और पिच जितनी ज़्यादा होगी आवाज़ उतनी पतली होगी। तो फीमेल्स की जो है आवाज़ पतली होती है, मेल्स की आवाज़ मोटी होती है, क्योंकि स्त्रियों की जो पिच होती है आवाज़ की वो ज़्यादा होती है। क्यों ज़्यादा होती है? क्योंकि उनका जो वोकल कॉर्ड है वो छोटा होता है और पुरुषों का वोकल कॉर्ड बड़ा होता है, इसलिए उनकी पिच कम होती है और आवाज़ उनकी मोटी होती है। लेकिन आवाज़ प्रबल किसकी होती है? तो प्रबलता आवाज़ की पुरुषों की ज़्यादा होती है, ठीक है, प्रबलता या जो है पुरुषों की ज़्यादा होती है। और ये किसके कारण ज़्यादा होती है? तो प्रबलता निर्भर करती है आयाम पर, आयाम यानी कि एम्पलीट्यूड, ठीक है, आयाम जितना ज़्यादा होगा प्रबलता यानी लाउडनेस उतनी ज़्यादा होगी। तो पुरुषों की जो आवाज़ की लाउडनेस है, प्रबलता है, वो ज़्यादा होती है क्योंकि आयाम उनकी आवाज़ का ज़्यादा होता है, ठीक है, और आवृत्ति जो है कम होती है, इसलिए आवाज़ जो है उनकी मोटी होती है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। पिच किस पर निर्भर करता है? आवृत्ति पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यांत्रिक ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और डैश का संयोजन है। तो यांत्रिक ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का संयोजन होता है। गतिज ऊर्जा यानी काइनेटिक एनर्जी और स्थितिज ऊर्जा, ये आपस में मिलकर के क्या बनाते हैं? यांत्रिक ऊर्जा। गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा को संयोजित रूप से क्या कहते हैं? यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक धनायन है? तो धनायन क्या होते हैं? तो जब भी आयनिक कंपाउंड बनते हैं तो जो इलेक्ट्रॉन का दान करते हैं उनके ऊपर प्लस का चार्ज होता है और उनको क्या कहते हैं? धनायन कहते हैं या कैटायन कहते हैं। और जो ग्रहण करते हैं इलेक्ट्रॉन उनके ऊपर माइनस का चार्ज होता है और उनको एनायन या ऋणायन कहते हैं। तो यहाँ पे अमोनियम है जैसे, तो एन एच फोर, अमोनियम क्या होगा? एन एच फोर इसका फॉर्मूला होगा। तो नाइट्रोजन यहाँ पे है, नाइट्रोजन का परमाणु क्रमांक होता है पंद्रह, यानी आखिरी कक्षा में इसके पाँच इलेक्ट्रॉन होंगे। तो ये अष्टक पूरा करने के लिए चाहेगा तीन इलेक्ट्रॉन किसी से ग्रहण कर ले। पाँच इलेक्ट्रॉन का दान तो कर नहीं सकता है, तो तीन इलेक्ट्रॉन ये ग्रहण करना चाहेगा, तो यानी कि ये ग्रहण करना चाहेगा तो माइनस थ्री का यहाँ पे चार्ज होगा इसके ऊपर, ठीक है। और हाइड्रोजन के ऊपर कितना चार्ज होगा? हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन के ऊपर एक का चार्ज होता है, प्लस या माइनस दोनों हो सकता है हाइड्रोजन के ऊपर। तो यहाँ पे इस कंडीशन में तीन इलेक्ट्रॉन इसको चाहिए तो इसके ऊपर प्लस का चार्ज होगा। एक हाइड्रोजन के ऊपर प्लस वन का चार्ज, तो यहाँ पे चार हाइड्रोजन है तो प्लस फोर का चार्ज होगा पूरे पे। और अगर हम पूरे की बात करें एन एच फोर की, तो यहाँ पे चार से अगर हम माइनस तीन को कैंसिल करेंगे तो प्लस वन हो जाएगा। तो यानी एन एच फोर पूरे के ऊपर प्लस वन का चार्ज होता है, ठीक है। तो ये जो है क्या हो जाएगा? धनायन हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इसकी अगर क्रिया कराई जाए एन एच फोर की सी एल से, तो सी एल के ऊपर माइनस वन का चार्ज होता है और इसके ऊपर प्लस वन का चार्ज होता है, तो ये जो है कंपाउंड बन जाएगा, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है, निर्वात में प्रकाश का वेग कितना होता है? तो प्रकाश का वेग जो है निर्वात में कितना होता है? Three into ten to the power eight metre per second. C option इसका राइट आंसर हो जाएगा। Three into ten to the power eight metre per second होता है, सेकेंड स्क्वायर नहीं होगा, यहाँ पे गलत टाइप हुआ है, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब मैग्नीशियम रिबन को हवा में जलाया जाता है तो कौन सा यौगिक उत्पन्न होता है? तो मैग्नीशियम को जब हम हवा में जलाते हैं मैग्नीशियम रिबन को, तो मैग्नीशियम की क्रिया होती है ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन से क्रिया होती है तो बनता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। ठीक है, यहाँ पे बैलेंस करने के लिए यहाँ टू लगाना होगा और यहाँ भी, तो क्या बनता है? मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्रमण तत्व क्या होते हैं? तो संक्रमण तत्व यानी कि ट्रांजिशन मेटल, ट्रांजिशन एलिमेंट कहेंगे संक्रमण तत्वों को। तो ये क्या होते हैं? तो डी ब्लॉक के जितने भी तत्व होते हैं, डी ब्लॉक के तत्वों को कहते हैं ट्रांजिशन एलिमेंट या संक्रमण तत्व। और ये पीरियोडिक टेबल में थर्ड ग्रुप से लेकर के ट्वेल्थ ग्रुप तक, थर्ड से ट्वेल्थ ग्रुप तक जितने भी तत्व हैं वो क्या कहलाते हैं? संक्रमण तत्व कहलाते हैं या डी ब्लॉक के एलिमेंट इनको कहते हैं। और इसके बारे में कुछ कथन दिए गए हैं, इसमें कौन सा कथन सही होगा? पहला कथन दिया गया है वो तत्व जिसके दो सबसे बाहरी सेल अधूरे होते हैं। तो जो संक्रमण तत्व होते हैं डी ब्लॉक के कोई भी तत्व ले लीजिए, उनका जब आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो उनके सबसे बाहरी जो सेल होते हैं, दोनों सेल सबसे बाहरी वाले वो अधूरे होते हैं, तो ये कथन सही हो जाएगा। ठीक है, फिर अगला कथन दिया गया है वो तत्व जिनके तीन, तो ये गलत कथन होगा, तीन बाहरी सेल अधूरे नहीं होते हैं। और दिया गया है सबसे बाहरी सेल में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये भी गलत कथन है। और वो तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण हैं, तो ये भी गलत कथन है। ठीक है, दो सबसे बाहरी सेल अधूरे होते हैं, ये सही कथन है, कोई भी आप ले सकते हैं। जैसे मैं तीसरे ग्रुप का एक तत्व है स्कैंडियम लेता हूँ, तो इसका परमाणु क्रमांक होता है इक्कीस और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब करते हैं तो दो आठ दस और नौ उन्नीस दो इक्कीस, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। तो आप देख सकते हैं आखिरी कक्षा है जो है दोनों ये अधूरी हैं, क्योंकि तीसरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होने चाहिए? अट्ठारह इलेक्ट्रॉन। जब हम two N A, two N square से निकालते हैं तो तीसरी कक्षा में अट्ठारह इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। और आखिरी कक्षा में अष्टक का नियम कहता है कि आखिरी कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन जब होते हैं तो कक्षा पूर्ण मानी जाती है। तो ये कक्षा भी अधूरी है, तीसरी भी और चौथी भी। इसी तरह से कॉपर लेते हैं तो कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है, कॉपर का परमाणु क्रमांक होता है उनतीस और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है दो आठ दस और सत्रह दस सत्रह सत्ताईस दो उनतीस। ठीक है, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं आखिरी दोनों कक्षाएं अधूरी हैं, तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोलाकार दर्पण की प्रतिबिंबित सतह के केंद्र को क्या कहा जाता है? तो गोलाकार दर्पण, गोलाकार दर्पण क्या होता है? कोई गोला, कांच का गोलाकार टुकड़ा है, कोई कांच का गोला है, उसमें से मान लीजिए हमने इतना पोर्शन काट लिया, तो इसको हमने अलग कर लिया काट के। अगर हम इसके इस तरफ पॉलिश कर देते हैं तो ये कौन सा दर्पण बन जाएगा? ये अवतल दर्पण बन जाएगा। अवतल दर्पण यानी कि कॉन्केव मिरर। ठीक है, और अगर अगर इधर की तरफ पॉलिश की जाएगी तो क्या होगा, ये बन जाएगा उत्तल दर्पण यानी कॉन्वेक्स मिरर। ठीक है, और जिस तरफ पॉलिश होती है उसके अपोजिट साइड इधर वाली जो सरफेस होती है इसको क्या कहते हैं, प्रतिबिंबित सतह कहते हैं या रिफ्लेक्टिव सरफेस कहते हैं। ठीक है, तो रिफ्लेक्टिव सरफेस यानी प्रतिबिंबित सतह के केंद्र को, यानी यहाँ पे के केंद्र होगा कहीं पे, तो इसको क्या कहेंगे, यही पूछा गया है, तो इसको कहते हैं पोल, पोल या ध्रुव कहते हैं, पी से इसको प्रदर्शित करते हैं, तो ये हो जाएगा पोल। और जो ये गोला रहा होगा पहले, इसका कोई सेंटर रहा होगा, मान लीजिए यहाँ पे सेंटर रहा होगा इसका गोले का, ठीक है, ये गोला रहा होगा पहले, इसका यहाँ सेंटर है, तो इसको क्या कहते हैं, वक्रता केंद्र कहते हैं या सेंटर ऑफ कर्वेचर। और सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेकर के पोल के बीच तक की दूरी को क्या कहते हैं, वक्रता त्रिज्या कहते हैं, और इसको आर से प्रदर्शित करते हैं। और वक्रता केंद्र और पोल के बीचों बीच में जो बिंदु होता है त्रिज्या पर, उसको फोकस बिंदु कहते हैं। ठीक है, एफ से इसको प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, तो ये सब भी आप याद रखिएगा। और यहाँ पे पोल इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रयोग करने के लिए गलत होगा? तो दिया गया एक तत्व का एक परमाणु, तो किसी तत्व का एक परमाणु हम कह सकते हैं। फिर दिया गया एक तत्व का एक मोल, तो एक तत्व का एक मोल भी कह सकते हैं। फिर दिया गया कि एक यौगिक का एक परमाणु, तो किसी यौगिक का एक परमाणु नहीं होता है, यौगिक का एक अणु होता है। ठीक है, जैसे वाटर है तो वाटर जो है एच टू ओ, ये क्या है, कंपाउंड है, दो तत्वों से मिलकर के कंपाउंड यानी यौगिक बनते हैं, तो ये यौगिक है और इसका हम परमाणु नहीं कहेंगे बल्कि क्या कहेंगे, अणु कहेंगे। ठीक है, तो ये कथन गलत हो जाएगा, इस तरह से हम नहीं कह सकते इसको, तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दिया गया है एक यौगिक का एक मोल, तो एक यौगिक का एक मोल भी हो सकता है। ठीक है, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मानव मस्तिष्क का वो हिस्सा कौन सा है जिसमें विचारों का संग्रह होता है? तो मानव मस्तिष्क में विचारों का संग्रह कहाँ पे होता है? विचारों का संग्रह होता है अग्र मस्तिष्क में, जिसको कहते हैं फोर ब्रेन, अग्र मस्तिष्क या फोर ब्रेन कहते हैं। तो विचारों का संग्रह यहीं पर होता है। ठीक है, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक मिश्र धातु किसका एक उदाहरण है? तो मिश्र धातु जो है किसका उदाहरण होगा? तो ये उदाहरण हो जाएगा ठोस विलयन का। विलयन हम इसको कैसे कह सकते हैं? तो विलयन उसको कहते हैं जो समांगी मिश्रण होता है। और समांगी मिश्रण क्या होता है? ऐसा मिश्रण जिसके अवयव हर जगह जो है समान रूप से होते हैं, उनको हम अलग-अलग नहीं देख सकते हैं। जैसे कि पानी और चीनी का घोल है, तो पानी और चीनी का जो घोल है उसमें हम चीनी और पानी को अलग-अलग नहीं देख सकते हैं, हर जगह जो है पानी और चीनी समान रूप से होगा। या नमक पानी का घोल है तो वो समान रूप से हर जगह होगा, अलग-अलग नहीं देख सकते हैं। और इसी की जगह पे अगर बालू और पानी का घोल हो तो बालू और पानी को हम अलग-अलग देख सकते हैं, पानी और तेल का घोल हो तो अलग-अलग देख सकते हैं, तो वो समांगी मिश्रण नहीं होगा। ठीक है, तो समांगी मिश्रण को क्या कहते हैं, विलयन हम कहते हैं। और क्योंकि मिश्र धातुएं जो है ये ठोस होती हैं तो इसलिए ठोस विलयन इसको कह सकते हैं। जैसे कि पीतल है, पीतल क्या है, मिश्र धातु है, और ये किससे मिलकर के बना होता है, तांबा तांबा और जस्ते से मिलकर के, तांबा और जिंक से मिलकर के बना होता है, जिंक यानी जस्ता। तो अगर पीतल है तो पीतल में क्या हम तांबा और जस्ते को अलग अलग देख सकते हैं? नहीं देख सकते, इसलिए जो है ये विलयन है, और विलयन है तो ये जो है कैसा विलयन है? ठोस विलयन है, क्योंकि ये सॉलिड होता है। तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है H two O two plus C L two, इसकी जब रिएक्शन होती है तो क्या होता है? Two H C L plus O two. तो इस अभिक्रिया में एच टू ओ टू किसके रूप में कार्य कर रहा है? तो यहाँ पे एच टू ओ टू है, ठीक है। तो इसमें आप देख रहे हैं कि यहाँ पे ऑक्सीजन रिमूव हो रही है, ठीक है। यहाँ पे आपने देखा हाइड्रोजन के साथ ऑक्सीजन थी जो कि रिमूव हो रही है, यानी कि इसका ऑक्सीकरण हो रहा है, एच टू ओ टू का ऑक्सीकरण हो रहा है, और जिसका ऑक्सीकरण होता है वो एक अपचारक के रूप में कार्य करता है, अपचारक या अपचायक के रूप में, ठीक है। तो यहाँ पे ये एक अपचारक के रूप में कार्य कर रहा है, तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एच टू ओ टू इसका ऑक्सीकरण हो रहा है और जिसका ऑक्सीकरण होता है वो अपचायक होता है, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, महासागरों में मौजूद शैवालों की विशाल मात्रा किसका अंतहीन स्रोत उत्पन्न कर सकती है? तो महासागरों में जो है शैवालों की बहुत बड़ी मात्रा उपलब्ध है, ठीक है, और इन शैवालों से मीथेन गैस उत्पन्न की जा सकती है। तो शैवालों की विशाल मात्रा ये अंतहीन स्रोत हो सकती है, किसका? मीथेन का बहुत बड़ा स्रोत हो सकती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D methane. मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है? सी एच फोर, ठीक है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक भी कर दीजिएगा, और जो दोस्त चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड होती है उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.